स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shibli college info पे। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो यूनिवर्सिटी और कॉलेज से रिलेटेड नहीं है, उससे हट करके वीडियो है। ये वीडियो आज जो रहने वाली है ये यूपीएससी की जो free coaching चल रही है शिबली में, उससे रिलेटेड ये वीडियो है। क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं शिबली कॉलेज के या आसपास के ऐसे स्टूडेंट हैं जो यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और वो फाइनेंशियली वीक होते हैं, तो उनको प्रिपरेशन करने में बड़ी प्रॉब्लम आती है, तो उनके लिए ये वीडियो रहने वाली है। या फिर जो सीरियस कैंडिडेट है यूपीएससी को लेकर के जो प्रिपरेशन करना चाहता है आजमगढ़ में रह करके, ये वीडियो उनके लिए है, उन स्टूडेंट के लिए ये वीडियो है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस फॉर्म को फिलअप करने की जो लास्ट डेट है वो क्या है, और एंट्रेंस कब होगा, और एंट्रेंस में जो पेपर आएंगे वो कैसे होंगे, आ, मतलब किस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और कुछ इसके जो क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होंगे उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है उसको हम देख लेते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या चीज़ें बताई गई हैं, क्या चीज़ें कही गई हैं। तो चलिए हम चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ, वहाँ पे चीज़ों को समझ लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है शिबली रेसिडेंशियल कोचिंग एकेडमी, और यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है free coaching. यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं free coaching लिखा हुआ है विथ हॉस्टल फैसिलिटीज़, और हॉस्टल फैसिलिटी के साथ आपको जो है ये free coaching प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे आप देखिए सिविल सर्विसेज के लिए जो कोचिंग है ये पूरी फ्री में है। तो इसके लिए जो डेट है वो आ चुकी है। अब आपको यहाँ पे डेट दिखा सकते हैं, देख लें आप कि फॉर्म कब से फिल हो रहा है। ऑनलाइन एप्लीकेशन लाइव ऑन, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है tenth April to thirty first May, यानी कि दस अप्रैल से फॉर्म फिल होना स्टार्ट हुआ है और ये इकतीस मई तक फॉर्म फिलअप होगा। Last date for submission of the application form, और जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी लास्ट डेट इकतीस मई 2024 दी हुई है। तो इकतीस मई से पहले पहले जो भी कैंडिडेट फॉर्म को फिल करना चाहते हैं वो फिल कर लें। टेस्ट डेट की अगर हम बात करें तो टेस्ट डेट जो दी हुई है पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, दो पेपर होना है इसमें। तो पेपर फर्स्ट जो है वो जनरल स्टडीज़ का है और ये ऑब्जेक्टिव टाइप है, और एंट्रेंस जो डेट है वो 30 जून की डेट दी गई है। 10 बजे से लेकर के 12 बजे तक आपका जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा यानी कि पेपर फर्स्ट होगा जनरल स्टडीज़ का, और उसके बाद एस्से जो कि रिटर्न होता है और उसके लिए जो टाइमिंग दी गई है 12 से 1 बजे की टाइमिंग दी गई है। यानी कि टोटल अगर टाइमिंग देखा जाए तो थ्री आवर की टाइमिंग आपको दी गई, तीन घंटे का टाइम दिया गया है। दो घंटा आपका जो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे वो होंगे, और उसके बाद जो एक घंटे का टाइम बचा है उसमें आपको एस्से का जो पेपर होगा वो होगा जो कि रिटर्न होगा।
रिजल्ट ऑफ रिटन टेस्ट, और ये टेंटेटिव डेट है, यानी कि जो डेट दी गई है इसमें फेरबदल किया जा सकता है, आगे पीछे कुछ हो सकता है किसी भी वजह से। तो इसमें टेंटेटिव डेट जो दी गई है 20 जुलाई की दी गई है, तो 20 जुलाई को भी रिजल्ट आ सकता है या फिर 20 जुलाई के बाद आ सकता है, कि डेट ये फिक्स नहीं है जहाँ पे टेंटेटिव लिखा हुआ है। फिर उसके बाद लिखा हुआ इंटरव्यू ऑनलाइन ओनली, जो आपका इंटरव्यू होगा वो ऑनलाइन होगा और उसकी जो डेट दी गई है वो 25 जुलाई की दी गई है। 25 जुलाई से लेकर के 1 अगस्त के बीच में आपका जो इंटरव्यू है उसको कंडक्ट करवाया जाएगा। ये भी टेंटेटिव डेट है, इसमें भी डेट चेंज किया जा सकता है। फाइनल रिजल्ट, जो फाइनल रिजल्ट आएगा, जैसा कि आपका पेपर फर्स्ट का आएगा, पेपर सेकंड का उसमें मिलाया जाएगा और इंटरव्यू के जो सभी मार्क्स होते हैं सभी को मिला करके जो आपका फाइनल रिजल्ट आएगा वो फिफ्थ अगस्त को आएगा। पाँच अगस्त को आपका फाइनल रिजल्ट आएगा और जो कि डेट टेंटेटिव है। Last date for completion of admission, और जो एडमिशन की लास्ट डेट इन्होंने रखी है वो दस अगस्त की रखी है। यहाँ पे कोई टेंटेटिव डेट का बारे में मेंशन नहीं किया गया है, यानी कि जो डेट है दस अगस्त की रहेगी last date. Registration for waiting list candidates, देखिए कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स होंगे जो कि वेटिंग लिस्ट में होंगे, तो उनका रजिस्ट्रेशन होगा चौदह अगस्त से, चौदह अगस्त को उनका रजिस्ट्रेशन होगा। और उसके बाद admission for waiting list candidates, जो वेटिंग लिस्ट में आएंगे कैंडिडेट और उनका वेटिंग जो है वो क्लियर होता है तो उनका जो एडमिशन है वो वो बीस अगस्त को होगा। और उसके बाद जो क्लासेस हैं वो आपकी छब्बीस अगस्त से क्लासेस स्टार्ट कर दी जाएंगी। छब्बीस अगस्त से क्लासेस आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। इसके बाद आप अपना वहाँ पे कोचिंग कर सकते हैं। अब देखिए एग्ज़ाम का जो एंट्रेंस का सेंटर बनाया गया वो कहाँ पे है? आजमगढ़ है, श्रीनगर है, बिजनौर है, दिल्ली है, अलीगढ़ है, लखनऊ है, पटना है, कोलकाता है, होजाई असम में है, जयपुर है, सूरत है, मुंबई, बेंगलुरु और हैदराबाद। तो यहाँ पे आपका एंट्रेंस सेंटर है, जहाँ आपका दिल करेगा, जो आपको सही लगे, आप अपने हिसाब से अपना एंट्रेंस सेंटर चूज़ कर सकते हैं। अगर आप आजमगढ़ के हैं तो आजमगढ़ में सेंटर चूज़ कर लें। और उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, कुछ पॉइंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। कुछ इसमें हम पॉइंट आपको बता देते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से इसको देख सकते हैं। तो आगे देखते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ रिटन एग्जामिनेशन, जो रिटन एग्जामिनेशन होगा consist of general general studies selection section objective type. तो यहाँ पे objective type only following the UPSC model, जो आपका एग्ज़ाम का जो एंट्रेंस का पेपर होने वाला है वो यूपीएससी का जो पेपर होता है जिस तरह का, उसी टाइप का आपका मॉडल पेपर के हिसाब से आपका एग्जाम होगा। It will be available in, अब लैंग्वेज कौन सी होगी, इंग्लिश में भी होगा पेपर, हिंदी में भी होगा और उर्दू में भी होगा। Additionally essay writing section will offer the choice of English, Hindi, Urdu. जो एस्से राइटिंग का है तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश में लिखना है इंग्लिश ले सकते हैं, हिंदी लिखना है हिंदी, या फिर उर्दू लिख लेना है तो उर्दू आप ले सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद आप पढ़ सकते हैं सारी चीज़ें इसमें क्या क्या दी हुई हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है total duration of the exam will be three hour, तीन घंटे का टोटल ड्यूरेशन है विद टू आवर्स।
Allocated of for general studies. तो जो आपका दो घंटे का टाइम है वो जनरल स्टडीज़ के लिए दिया हुआ है और वन आवर का टाइम जो दिया हुआ है वो इंग्लिश सॉरी इंग्लिश कह रहा हूँ, एसे राइटिंग का दिया हुआ है। उसके बाद आप आगे इसमें पढ़ेंगे तो देखते हैं यहाँ पे पेपर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, paper one and paper two. तो पेपर यहाँ पे देख सकते हैं paper one consist would be consist objective type question. Paper one में जो होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, वुड बी हंड्रेड क्वेश्चन, और इसमें टोटल जो होंगे हंड्रेड क्वेश्चन होंगे and the total marks of the section would be two hundred. और यानी कि जो आपका एक क्वेश्चन होगा वो टू मार्क्स के होंगे, तो टोटल आपके जो मार्क्स हो जा रहे हैं वो टू हंड्रेड हो जा रहे हैं। This paper paper will also include C SAT questions, और इसमें सी सैट के जो क्वेश्चन होते हैं वो भी इंक्लूड किए जाएंगे। और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग लिखी हुई है, वन थर्ड जो है नेगेटिव मार्किंग भी है। तो बहुत सोच समझ करके क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करिएगा क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग दी हुई है। आगे देखते हैं एस्से के जो क्वेश्चन है यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स के दिए हुए हैं, यानी कि आपको एक पे एक कोई टॉपिक होगा उस पर एस्से लिखना होगा जो कि टोटल सिक्सटी मार्क्स के होंगे। उसके बाद आपको इसमें एस्से के लिए आपको वन आवर का टाइम मिला हुआ है, इसके लिए आपको एक आवर उसी टोटल में तीन घंटे में आपको दो घंटा जो एमसीक्यू हो गया, एक घंटा आपका रिटर्न का जो एस्से है उसको देना होगा उसका paper. Based on the merit obtained from paper one MCQ test, the essays of only top 500 students will be evaluated. यानी कि जो टॉप 500 में आ रहे हैं स्टूडेंट उन्हीं के एसे पेपर को इवेल्युएट किया जाएगा, चेक किया जाएगा। आगे देखिए इसमें लिखा हुआ है the total interview personality test will be 40। यहाँ पे यानी कि इसका ये मतलब हो गया है कि जो आपका इंटरव्यू का मार्क्स होंगे वो 40 मार्क्स के हो जाएंगे और उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट बन रही है वो लगभग जो सॉरी लगभग नहीं जो मार्क्स बन रहे हैं वो टोटल 300 के बन रहे हैं। 200 आपका एमसीक्यू हो गया है, 60 मार्क्स आपके रिटर्न के हो गए, एसए के हो गए और 40 मार्क्स जो आपके हैं वो इंटरव्यू के हो गए। टोटल हो गए हैं 300। तो आपके जो मार्क्स बनेंगे वो 300 में से बनेंगे। In case of tie the higher marks of the interview and essay would be taken as the basis of selection. कहने कि अगर देखिए कुछ कुछ ऐसा होता है कि मार्क्स इक्वल हो जाते हैं तो उसमें जो चीज़ें कंसीडर की जाएंगी वो एसे को किया जाएगा और इंटरव्यू को किया जाएगा कि किस किस कैंडिडेट का इंटरव्यू कितना अच्छा गया है और किस कैंडिडेट का एसे कितना अच्छा उन्होंने अपने कितने अच्छे वर्ड्स में लिखा है, उससे प्रियोरिटी दी जाएगी। The younger candidate age wise will get the seat if there still a tie. कह रहे हैं कि अगर कह रहे हैं कि जो एज के क्राइटेरिया देखा जाए तो यंगर को चांस ज़्यादा, प्रियोरिटी ज़्यादा दी जाएगी और उसके बाद जो ज़्यादा एज वाले होंगे उनको प्रियोरिटी कम दी जाएगी। तो ये कुछ पॉइंट हो गए, आगे भी कुछ पॉइंट उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं तो थोड़ा ही से बताएंगे। यहाँ पे five percent of the seat will be reserve for the candidate with benchmark disabilities. तो फाइव परसेंट जो सीट है वो डिसेबिलिटीज़ के लिए यहाँ पे रखी गई है। और आपकी जो एज होगी वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि not have attend the age thirty two years on the thirty first March two thousand twenty four. तो यहाँ पे बत्तीस साल की एज का क्राइटेरिया रखा गया कि इससे ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए। अब free coaching में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि यहाँ पे सी सैट की स्टडीज़, मतलब जनरल स्टडीज़ है, सी सैट हैं, और फिर उसके बाद कंप्रेहेंसिव प्रीलिम्स हैं, मेंस टेस्ट सीरीज़ है, आंसर राइटिंग सेक्शंस है, इवेलुएशन एसे है, राइटिंग प्रैक्टिस, ये सारी चीज़ें यहाँ पे करवाई जाएंगी। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे देखिए mock interview will be conducted for those who qualify the mains examination for UPSC civil services, state service and other central service. अगर आप स्टेट सर्विस के लिए या फिर सेंट्रल सर्विस के लिए आप मेंस को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका यहाँ पे इंटरव्यू और वो सारी चीज़ें जो हैं ये लोग उसकी भी तैयारी आपको करवाएंगे। और उसके बाद फैसिलिटीज़ की बात अगर कर ले तो फैसिलिटीज़ में यहाँ पे लिखा हुआ एयर कंडीश एयर कंडीशनर जो एसी क्लासरूम्स होते हैं और उसके बाद लाइब्रेरी आपकी जो होती है वो भी यहाँ पे मिल जाएगी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। और सेपरेट हॉस्टल है यहाँ पे बॉयज़ और गर्ल्स के लिए सेपरेट हॉस्टल यहाँ पे दिया गया है। और मेस फैसिलिटीज़ जो है वो थ्री थाउजेंड पर मंथ है, यानी कि आपके जो खाने के हैं उसके चार्जेस देने पड़ेंगे, उसकी जो फीस है वो थ्री थाउजेंड है, जो कि एकदम नॉमिनल चार्जेस यहाँ पे लिए जा रहे हैं आपसे। और क्लास अटेंडेंस की अगर बात किया जाए तो सेवेंटी परसेंट आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए, उससे कम में नहीं होनी चाहिए। अगर उससे कम होगी तो फिर आपको उस कोचिंग से निकाल दिया जाएगा, कोचिंग में नहीं रखा जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है आपके लिए इतनी चीज़ें की जा रही हैं तो आपको रेगुलर होना भी ज़रूरी है। और आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं जो भी सारी चीज़ें हैं, क्या-क्या लिखा हुआ है, और जो चीज़ें मेन थी हमने आपको उसको डिस्कस कर दिया, आपको सारी चीज़ें हमने बता दी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, आपके हिसाब से अपने हिसाब से इसको पढ़ सकते हैं। बाकी आगे हम देख लेते हैं कि जो चीज़ें मेन थोड़ा सा हैं, हाँ यहाँ पे आपको ये बता देते हैं कि इनकी जो वेबसाइट है वो क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इनकी वेबसाइट है, यहाँ से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, Shibli R C A dot in, ये इनकी वेबसाइट है, आप यहाँ से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और आगे चीज़ें यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे आपको कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, तो आप मोबाइल नंबर पे कॉल करके या मैसेज करके, व्हाट्सएप अगर होगा तो आप यहाँ से भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं इसके बारे में। और फॉर्म फिल करते टाइम किन चीज़ों का ख्याल रखना, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके पास जो फॉर्म फिल करना होगा तो यहाँ पे आपको फ़ोटोग्राफ चाहिए, सिग्नेचर चाहिए। और यहाँ पे जो साइज़ यहाँ पे रखी गई है, यहाँ पे देखिए two hundred and not be must less than twenty K B, बीस के बी से कम नहीं होनी चाहिए और दो सौ के बी से ऊपर की साइज़ नहीं होनी चाहिए, सिग्नेचर हो चाहे फ़ोटो की हो।
फिर उसके बाद आपका कोई आईडी प्रूफ चाहिए होगा, जैसे आधार कार्ड अगर है तो वो हो जाएगा, वोटर कार्ड है तो वो हो जाएगा, या फिर पैन कार्ड है, या फिर पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस है। इसमें से कोई एक चीज़ आपको चाहिए फॉर्म फिल करते टाइम पे। और PDF format and file should not exceed 300 KB। तो यहाँ पे इसकी जो फाइल होनी चाहिए 300 के बी से ऊपर, 300 के बी से ऊपर नहीं होनी चाहिए। और इसकी जो फीस रखी गई है वो है 300 रुपीज़ यहाँ पे रखी गई है कि 300 रुपीज़ जो है वो इसकी फ़ीस होगी और फॉर्म को फिल करने की। तो आप किसी तरह से भी पेमेंट करना चाहें वो पेमेंट कर सकते हैं। उम्मीद है कि चीज़ें आप समझ पाए होंगे और जो भी कैंडिडेट चाहता है फॉर्म को फिल करना, आप उन तक ये वीडियो पहुंचाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का इस वीडियो से, इस UPSC Free Coaching से फ़ायदा हो। बस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.